विद्यार्थियों, विगत कक्षा में हमने अष्टमः पाठः लौहतुला पाठ का अध्ययन किया था। अब आज की कक्षा में हम इस पाठ के जो अभ्यास प्रश्न हैं उन अभ्यास प्रश्नों को हल करेंगे। और आज हम प्रथमतः चतुर्थ प्रश्न पर्यंतम तक जो प्रश्न है हमारी पाठ्य पुस्तक के, उन प्रश्नों को हल करेंगे। तो चलिए विद्यार्थियों, शुरू करते हैं प्रथम प्रश्न से और उन्हें हल करते हैं। अब विद्यार्थियों, प्रश्नों के उत्तर के दौरान आपकी दृष्टि इसी तरह बनी रहे, आप ध्यानपूर्वक इसे देखें, समझें और जहां पर आपको आवश्यकता लगे वहां पर आप इसे अपनी अभ्यास पुस्तिका के अंदर लिखें। देखिए, हमारा जो प्रथम प्रश्न है, हमारी पाठ्य पुस्तक के लगभग सभी पाठों के अंदर यह प्रश्न समान रूप से इसी प्रकार आया हुआ है, एक पदेन उत्तरम लिखत। हमें जो उत्तर है वह एक ही पद के अंदर लिखना है। तो प्रश्न क्या कहता है, एक पद के अंदर उत्तर लिखो। तो प्रथम प्रश्न हमारे पास में क के रूप में क्या है विद्यार्थियों, क में है वणिक पुत्रस्य किम नाम आसीत, व्यापारी के पुत्र का नाम क्या था। तो वहां पर हमारा उत्तर है विद्यार्थियों जीर्णधन, अर्थात जो व्यापारी था उसके पुत्र का नाम क्या था, जीर्णधन है। तो हमने देखा था कि व्यापारी पुत्र व्यापारी था और उस व्यापारी का नाम क्या था, जीर्णधन है। तुला कई भक्षिता आसीत, दूसरा प्रश्न हमारे पास में है, तुला किसके द्वारा भक्षित कर ली गई थी, खा ली गई थी। उत्तर क्या होगा विद्यार्थियों, मूषकई, क्योंकि जो प्रश्न है प्रश्न बहुवचन में पूछा है तो उत्तर भी बहुवचन में मूषकई, चूहों के द्वारा। तुला कीदृशी आसीत, तुला किस प्रकार की थी, उत्तर क्या होगा, लोह घटिता, क्योंकि तुला किसकी बनी हुई थी, लोहे की बनी हुई थी, तो उत्तर क्या होगा, लोह घटिता। पुत्रः केन हृतः इति जीर्णधनः वदति, पुत्र किसके द्वारा अपहृत कर लिया गया, ऐसा जीर्णधन ने कहा, जीर्णधन कहता है। तो शेनेन, केन के स्थान पर उत्तर क्या आया, शेनेन, अर्थात बाज के द्वारा। अगर इसे हमें पूर्ण वाक्य में उत्तर देना होता तो हम किस प्रकार से देते, पुत्रः शेनेन हृतः, पुत्र बाज के द्वारा अपहृत कर लिया गया, अपहरण कर लिया गया, ऐसा जीर्णधन जीर्णधन ने कहा। अगला प्रश्न, विवदमानौ त्वौ द्वावपि कुत्र गतौ, विवाद करते हुए दोनों कहां पर गए, अर्थात जो व्यापारी और सेठ था उन दोनों के मध्य जो विवाद चल रहा था वह विवाद करते हुए कहां पर जाते हैं, तो उत्तर है राजकुलम, राजा के दरबार में वो दोनों वहां पर जाते हैं। अब हमारे पास में अगला प्रश्न क्या है विद्यार्थियों, अगला प्रश्न है लिखितानां प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषया लिखत। अधोलिखित प्रश्नों के उत्तर संस्कृत भाषा के अंदर लिखो। अर्थात यहाँ पर हमें उत्तर पूर्ण वाक्य के अंदर देना है और संस्कृत भाषा के अंदर हमें उत्तर देना है। प्रथम प्रश्न है, देशांतरम गंतुम इच्छन वणिक पुत्रः किम व्यचिंतयत। देशांतरम दूसरे देश में जाने के लिए, गंतुम इच्छन जाने की इच्छा से, वणिक पुत्र है व्यापारी का पुत्र, किम व्यचिंतयत क्या विचार करता है। तो क्या विचार करता है विद्यार्थियों, वह हमने पाठ के अंदर जाना। देशांतरम गंतुम इच्छन वणिक पुत्र व्यचिंतयत, दूसरे देश में जाने की इच्छा से व्यापारी का पुत्र विचार करता है। और क्या विचार करता है? यत्र देशे अथवा स्थाने, जिस देश अथवा स्थान पर, स्ववीर्यतः अपने कौशल से, अपने परिश्रम से, भोगः भुक्तः ऐश्वर्यों को भोगा हुआ, तस्मिन स्थाने उस स्थान पर, यह विभवहीन है जो धनहीन होकर वसेत रहता है, स पुरुषाधमः भवति, वह पुरुषों में अधम है, अर्थात वह पुरुष अधम है, पुरुषों में अधम है। फिर से एक बार देखते हैं विद्यार्थियों, यत्र देशे अथवा स्थाने स्ववीर्यतः भोगः भुक्तः तस्मिन् स्थाने यः विभवहीनः वसेत स पुरुषाधमः भवति। इस प्रकार से इसका उत्तर है। अगले प्रश्न की ओर, स्वतुलाम याचमानम जीर्णधनम श्रेष्ठी किम अकथयत। स्वतुलाम याचमानम अपनी तुला को मांगने पर, जीर्णधनम श्रेष्ठी किम अकथयत, जीर्णधन को श्रेष्ठी ने क्या कहा। स्वतुलाम याचमानम अपनी तुला को मांगने पर, जीर्णधनम जीर्णधन को, श्रेष्ठी अकथयत श्रेष्ठी ने कहा, भो क्या है विद्यार्थियों, इसको सही कर लेते हैं, भो अरे नास्ति नहीं है, सा त्वदीया, यहां पर भी अशुद्ध है, इसे सही कर लेते हैं, त्वदीया, त्वदीया, त्वदीया तुला मूषकैः भक्षिता, नहीं है तुम्हारी तुला, चूहों के द्वारा वह खा ली गई है। इस प्रकार से वह अपना उत्तर देता है। कौन देता है विद्यार्थियों? श्रेष्ठी। अगले प्रश्न की ओर, जीर्णधनः गिरि गुहाद्वारम कया आच्छाद्य गृहमागतः। जीर्णधन ने पर्वत की गुफा के द्वार को किससे ढककर घर आता है? अर्थात जो जीर्णधन व्यापारी था वह व्यापारी गुफा को किससे ढककर घर आ जाता है? तो विद्यार्थियों, जीर्णधन है गिरि गुहा द्वारम वृहत शिलया आच्छाद्य सत्वरम गृहमागतः। जीर्णधन पर्वत की गुफा के द्वार को पत्थर की बड़ी शिला से ढककर शीघ्रता से घर आ गया। इस प्रकार से जो व्यापारी था वह व्यापारी जो पर्वत की गुफा थी उस गुफा को बड़ी पत्थर की शिला से ढककर शीघ्रता से घर आ गया। आगे का प्रश्न, आगे का प्रश्न विद्यार्थियों, स्नानांतरम पुत्र विषय पृष्ठः वणिक पुत्रः श्रेष्ठिनम किम अवदत्। स्नान के पश्चात पुत्र के विषय में पूछने पर वणिक पुत्र व्यापारी के पुत्र ने श्रेष्ठिनम सेठ को किम अवदत क्या कहा। अब स्नान के बाद में जब व्यापारी लौटता है तो व्यापारी का पुत्र सेठ को क्या कहा? स्नानांतरम पुत्र विषय पृष्ठः वणिक पुत्रः श्रेष्ठिनम अवदत्। स्नान के पश्चात पुत्र के विषय में पूछने पर व्यापारी के पुत्र ने सेठ को कहा, क्या कहा? तव पुत्रः नदी तटात श्येनेन हृतः, तुम्हारा पुत्र नदी के तट से बाज के द्वारा अपहृत कर लिया गया, अर्थात तुम्हारे पुत्र का अपहरण कर लिया गया है। इस प्रकार से वह प्रत्युत्तर देता है। अगला प्रश्न क्या है विद्यार्थियों? धर्माधिकारिणः जीर्णधन श्रेष्ठिनौ कथम तोषितवन्तः। धर्माधिकारियों के द्वारा या धर्माधिकारियों ने जीर्ण धन और श्रेष्ठी को किस प्रकार से संतुष्ट किया? दोनों में जो विवाद था उस विवाद का जो निस्तारण था वह निस्तारण न्यायाधीश के द्वारा किया गया। और न्यायाधीश ने किस प्रकार से किया? तो धर्माधिकारिणः, धर्माधिकारियों ने जीर्ण धन श्रेष्ठिनौ, जीर्ण धन और श्रेष्ठी के परस्परम तुला शिशु प्रदानेन, एक दूसरे को तुला और शिशु प्रदान कर तोषितवंतः संतुष्ट किया। किस प्रकार से? जिसकी तुला थी उसको तुला देकर और जिसका शिशु था उसे शिशु देकर संतुष्ट किया। अगला प्रश्न है विद्यार्थियों, स्थूल पदान्यधिकृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। जो स्थूल पद हैं उनको आधार मानकर, उनको जो स्थूल पद हैं उनके अनुसार हमें प्रश्न निर्माण करना है। तो स्थूल पदान्यधिकृत्य, अब हम प्रथम वाक्य के अंदर देखते हैं स्थूल पद क्या है, जीर्ण धन है, तो हमें जीर्ण धन को आधार मानकर प्रश्न का निर्माण करना है। देखिए संपूर्ण वाक्य को पढ़ते हैं, फिर उसके बाद में प्रश्न का निर्माण करते हैं। जीर्ण धन है विभवक्षयात देशांतरम गंतुमिच्छन व्यचिंतयत। जीर्ण धन ने धन के अभाव के कारण देशांतर दूसरे देश में जाने की इच्छा से विचार किया। अब जो जीर्ण धन है उसके स्थान पर हमें प्रश्न निर्माण करना है। तो प्रश्न निर्माण की प्रक्रिया दो प्रकार से हम कर सकते हैं। पहली प्रक्रिया है कि किम सर्वनाम का उपयोग करके या इस प्रकार के अव्यय का उपयोग करके जिससे प्रश्न निर्माण किया जा सके। तो यहाँ पर हम किम सर्वनाम का प्रयोग करते हैं। तो किम सर्वनाम में हमने देखा था विद्यार्थियों, उसके लिंग, विभक्ति और वचन के प्रयोग के अनुसार ही हम जो पद है उसके अनुसार उसका प्रयोग करते हैं। सर्वप्रथम देखते हैं लिंग, फिर उसके बाद में विभक्ति, फिर उसके बाद में वचन। तो जो हमारा स्थूल पद है उस स्थूल पद का सर्वप्रथम लिंग, विभक्ति और वचन देखते हैं। उसके बाद में जो किम सर्वनाम है उसके लिंग, विभक्ति और वचन का प्रयोग करते हुए हम प्रश्न निर्माण का कार्य कर सकते हैं। देखिए जीर्णधन है विद्यार्थियों पुल्लिंग का, और विभक्ति है इसके अंदर प्रथमा, और वचन है इसमें एक वचन। तो उसी प्रकार से किम सर्वनाम पद का प्रयोग अगर हमें करना है तो इसी प्रकार से पुल्लिंग, प्रथमा विभक्ति और एक वचन का प्रयोग करेंगे तो वहां पर पद आएगा कह। तो हम यहाँ पर प्रश्न बना सकते हैं कह लिखकर। तो कहा विभवक्षयात देशांतरम गंतुम इच्छन व्यचिंतयत, कौन धन के अभाव से दूसरे देश में जाने की इच्छा से विचार करता है। इस प्रकार से हमारा प्रश्न बनता है। और अंत में हमें यह देखना है कि यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह लगा हुआ है अथवा नहीं है। चलिए विद्यार्थियों आगे की ओर अग्रसर होते हैं। देखिए, श्रेष्ठिनः स्नानोपकरणम आदाय अभ्यागतेन सह प्रस्थित। अभ्यागतेन के स्थान पर स्थूल पद है, यहाँ पर हमें प्रश्न निर्माण करना है। वाक्य को पुनः एक बार देखते हैं। श्रेष्ठिनः शिशु, श्रेष्ठी ने शिशु को स्नानोपकरणम आदाय स्नान आदि उपकरण देकर अभ्यागतेन अतिथि के साथ प्रस्थित है, भेजता है या प्रस्थान करता है। तो उस आधार पर हम देखते हैं कि अभ्यागतेन के स्थान पर हमें प्रश्न निर्माण करना है। यहाँ पर तृतीया विभक्ति है तो तृतीया विभक्ति के स्थान पर हम लिखेंगे केन। तो अब हमारा प्रश्न होगा विद्यार्थियों, श्रेष्ठिनः शिशुः स्नानोपकरणमादाय केन सह प्रस्थित, और ये अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह। अगला, वणिक गिरिगुहां बृहच्छिलया आच्छादितवान। वणिक व्यापारी ने पर्वत की गुफा को बड़ी पत्थर की शिला से आच्छादित कर दिया। अब जो वाक्य है बृहत शिलया, उस बृहत शिलिया के स्थान पर हमें किम सर्वनाम शब्द का प्रयोग करते हुए कया का प्रयोग किया है और कया के आधार पर हमने एक प्रश्नवाचक वाक्य बनाया है। देखिए किस प्रकार से, वणिक गिरि गुहाम कया आच्छादितवान, और अंत में क्या लगा दिया हमने, प्रश्नवाचक चिन्ह। और इस प्रकार से जो हमारा प्रश्न निर्माण का वाक्य है वह पूर्ण होता है। अगले प्रश्न की ओर अग्रसर होते हैं। अगला क्या है विद्यार्थियों वाक्य, सभ्यै तौ परस्परम संबोध्य तुला शिशु प्रदानेन संतोषितौ। सभ्यों के द्वारा उन दोनों को परस्पर संतुष्ट करके, अर्थात उन दोनों को समझा बुझा कर, तुला शिशु प्रदानेन, तुला और शिशु प्रदान कर संतोषित संतुष्ट किया। तो तुला शिशु प्रदानेन के स्थान पर हमने प्रयुक्त किया है कथम, किस प्रकार से। तो अब हमारा प्रश्न वाचक वाक्य होगा विद्यार्थियों, सभ्यै तौ परस्परम संबोध्य कथम संतोषितौ, और अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह। इस प्रकार से हमने प्रश्नवाचक जो हमारा प्रश्न था उसको हमने पूर्ण किया। अब हम अगले प्रश्न की ओर अग्रसर होते हैं। अगला प्रश्न है, आदौ लिखितानां श्लोकानाम अपूर्णो अन्वयः प्रदत्तः, पाठम आधृत्य तम पूरयत। अधोलिखित श्लोकों के अपूर्ण अन्वय दिए हुए हैं, पाठ को आधार मानकर उन्हें पूरा करो। इस प्रकार से हमारा प्रश्न है। अब विद्यार्थियों जो अपूर्ण अन्वय है वह दिया हुआ है। अब इसको पूर्ण करने के लिए हमें श्लोक की आवश्यकता होगी, तो हमने श्लोक को भी यहाँ पर लिया है। अब हम सर्वप्रथम जो अपूर्ण अन्वय है उसका अध्ययन करते हैं और उसके आधार पर जो श्लोक है उस श्लोक में से जो शेष पद बच जाता है उस शेष पद को हम अन्वय के अंदर रखकर अन्वय को पूर्ण करते हैं। देखिए, यत्र देशे अथवा स्थाने, यत्र देशे अथवा स्थाने भोगः भुक्तः, तो भोगः भुक्तः, इस प्रकार से जो वाक्य आया है उसके बाद में जो शेष बचा है वह क्या है विद्यार्थियों? स्ववीर्यतः। तो अब हमारा जो यहाँ पर पद होगा वह क्या होगा? यत्र देशे अथवा स्थाने स्ववीर्यतः, इस प्रकार से जो पद है वह हम लिख देते हैं। अब उसके बाद में अगला पद रिक्त स्थान है, विभवहीनः यः, विभवहीनो यः स पुरुषाधमः, स पुरुषाधमः। अब हमारे पास क्या बचा? तस्मिन और वसेत। तो यहां पर हम लिखेंगे तस्मिन और जो अगला पद है उसमें लिखेंगे यह वसेत। चलिए विद्यार्थियों, इस प्रकार से जो हमारा अपूर्ण अन्वय था उसको हमने पूर्ण किया। यत्र देशे अथवा स्थाने स्ववीर्यतः भोगः भुक्तः तस्मिन् विभवहीनः यः वसेत स पुरुषाधमः। इस प्रकार से हमारा जो अपूर्ण अन्वय था वह पूर्ण होता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर अग्रसर होते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है? अगला भी उसी प्रकार से है, अपूर्ण अन्वय दिया हुआ है, उसे हमें पूर्ण करना है। राजन यत्र लोह सहस्त्रस्य, तो राजन यत्र, राजन यत्र लोह सहस्त्रस्य, उसके बाद मूषकाः, तो क्या बचा विद्यार्थियों यहाँ पर? तुला, लोह सहस्त्रस्य तुलाम, क्या पद है यहाँ पर? तुलाम। उसके बाद में खादंती, और यहाँ पर जो रिक्त स्थान है उस पर हमने लिखा खादंती। तत्र श्येनः, तत्र श्येनः हरेत, हरेत अत्र संशयः न, तो अत्र संशयः न, तो हमारे पास में क्या बचा है विद्यार्थियों? एक तो बचा है तत्र बालकः, बालकम। क्या बचा है विद्यार्थियों? बालकः नहीं है, क्या है? बालकम। अब जो रिक्त स्थान थे उन रिक्त स्थानों की हमने पूर्ति की है। एक बार फिर से जो अन्वय है उसको देखते हैं। राजन यत्र लोह सहस्त्रस्य तुलाम मूषकाम खादन्ति तत्र श्येनः बालकम हरेत अत्र संशयः न। इस प्रकार से हमारा जो अन्वय है वह पूर्ण होता है। चलिए इसका एक बार भावार्थ भी देख लेते हैं, क्या कहता है। राजन, जहां पर लोहे की अर्थात सहस्त्र किलो परिमित लोहे की तुला मूषक खा लेते हैं, तत्र शयन है वहां पर बाज बालक का अपहरण कर सकता है, इसमें संशय नहीं है। इस प्रकार से यह अन्वय दिया हुआ है। तो विद्यार्थियों, आज की कक्षा में हमने प्रथमतः चतुर्थ प्रश्न पर्यंतम तक जो प्रश्न थे उनको हमने हल किया। अब जो शेष प्रश्न है उन शेष प्रश्नों को हम आगे की कक्षा में हल करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद विद्यार्थियों। हम शेष बचे हुए प्रश्नों के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में।